बजट उपलब्द कराएगी प्रत्य जीले में यात्रियों के साथ एक सक्षम सासकी अधिकारी एक छोटे टीम के साथ उपलब्द रहेंगे रेलवे स्टेशन रेलवे से जाने के लिए दूर्ग रायपूर रायगाड अंभीकापूर स्टेशनों से गंतव्य के लिए रवान होईंगे और इस दवरान अयुद्या धाम जो है गंतव्य होगा इसके साथ वारा नसी में एक दीन का रात्री विश्त्राम कासी विश्वनात मंदीर एवं कारिडूर तथा गंगा आर्ती का दर्शन का लाब भी यात्रियों को मिल सकेगा और इसकी तैयारी हमारी सरकार ने प्रारम कर दी है दूसरा बड़ा निर्णे जो हमारी सरकार ने लिया है राज जी के महाधिवक्ता के पद पर वरिष्ट अधिवक्ता स्री प्रफुल भारत की निक्ति का निर्णे किया है प्रफुल भारत वरिष्ट अधिवक्ता है पहले अतरीक्त महाधिवक्ता रह चुके कल भारत मंडपम में स्वक्ष सरविक्षण का पुरुष्कार वितरण है हमारे प्रदेश को स्वक्ष सरविक्षण में प्रथमिस्थान मिला है और कुल मिलाकर छे इनाम हमारे राज्य को मिलने वाला है उस पुरुषकार वितरण समारों में सामिल होने के लिए मानिनी मुख्य मंत्री विष्णु देव साई जी और नगरी प्रशासन मंत्री होने के नाते मैं स्वयम और हमारे पांच अन्य निकायों के पदाधिकारी विभाद के अधिकारी इस समारों में सामिल होने के लिए जा रहे है इसके लाओ और कोई अन्य फैसले को अखर कुछ बस ये दो महत्पुन फैसले आज के के बैठक में हुए लोग सबापो को लेकर के क्या तैयारी होगा सब्सक्राइब लोग सबाव और धान को लेके कातूर है लेकिन फार्मली हमने बांकी अन्य विश्यों पर भी चर्चा किये लिए मनी मुख्यमंत्री जी उस पर विचार करेंगे क्याबिनेट मंत्री अरुन साब को सुन रहे हैं आप जहां आपको बताते चले कि क्याबिनेट बैठक होने के बाद जो जो निर्ने लिए गए जिन जिन बातों पर चर्चा हुई इसके जानकारी देते हुए वो प्रेस कॉंफरेंस में नजर आए इस दोरान तमाम सवालों के जवाबों का भी वो जवाब देते हुए दिखाई दिये आपको बताते चले कि विश्ण देव साय क्याबिनेट की बैठक हुई है आज काफी एहम बैठक हुई है और लगतार जबसे सरकार बनी है सरकार बनने के बाद बैठको का दौर देखने को मिल रहा है क्योंकि लोगसभा चुनाब नजदीक है ऐसे में तयारियां काफी झाल